Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं सभी का इस चैनल पर। साथियों, साइकोलॉजी की ये जो क्लास है 81 क्लास, इस क्लास में मैं आपके लिए लेकर आया हूं ncf 2005। जैसा कि आप सभी को विदित होगा कि मैंने आपको पूरी साइकोलॉजी पढ़ाई है और आपके साइकोलॉजी की कुछ कक्षाएं बाकी रह गई है, तो वो भी बहुत जल्द पूरी हो जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच या पाँच सात दिन का कोर्स और आपके बचा है। तो मित्रों, सभी को विदित होगा कि ncf का क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। इस टॉपिक की दो क्लासें बनाएगी, क्लासें में एक भी बना सकता था, ठीक है, क्लास एक भी हो सकती थी, लेकिन होता क्या कि आपका जो ये टॉपिक है ये आधा अधूरा पढ़ाना पड़ता। तो मित्रों, बिल्कुल पूरी डिटेल से मैं बताने वाला हूँ और अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हो और इसके बाद जो वीडियो बनता है उसको भी पूरा देखते हो तो आपको दोबारा किसी भी बुक में से ये टॉपिक पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सभी ने नाम सुना होगा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005। अगर ये नहीं सुना है तो ncf 2005 तो सभी ने सुन रखा होगा। दोनों एक ही चीज़ है। ncf, इसमें एक शब्द लिखा हुआ है ncf। इस ncf का मतलब होता है, एन का मतलब होता है नेशनल, सी का मतलब होता है करिकुलम और एफ का मतलब होता है फ्रेमवर्क। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005। मित्रों 2005 में इसका निर्माण किया था, इसलिए 2005 इसमें लिखा जाता है। जैसे आरटी 2009 में बना था तो उसको उसमें 2009 लिखा जाता है। इसे ncf 2005 में बना था तो इसमें 2005 लिखा जाता है। अब इस टॉपिक को शुरू करने से पहले एक बात दिमाग में बिल्कुल सभी के फिट होना चाहिए कि ये जो टॉपिक है ये संपूर्ण टॉपिक पाठ्यचर्या को लेकर ही रहेगा, ठीक है। पाठ्यचर्या जो होती है, जो बच्चों को पढ़ाया जाता है, जो शिक्षण से संबंधित गतिविधियां होती है, जो शैक्षिक और गैर शैक्षिक या फिर गैर शैक्षिक क्या सॉरी सहशैक्षिक, शैक्षिक और सहशैक्षिक जो क्षेत्र होते हैं उनमें किस प्रकार बालकों को पढ़ाना है, किस प्रकार कौन सी क्रिया करानी है, सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती है। मित्रों, आपका जो करिकुलम होता है तो वहाँ पर बच्चों को इस प्रकार से कि उनका सभी प्रकार से विकास किस, किस प्रकार उनका सभी तरह से विकास हो, इसके लिए ही इसका गठन किया गया था। मतलब कि बालक को जो प्राचीन तरीके से पढ़ाते आ रहे हैं, क्या उसको ही लगातार जारी रखा जाए या कुछ उसमें परिवर्तन किया जाए पाठ्यचर्या में, ताकि बच्चों में सभी प्रकार का विकास बहुत ही अच्छी तरह से हो, वो बिना बोझ के शिक्षा सीखे, ये सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाती है। तो मित्रों, ये टॉपिक इसी से संबंधित है कि जो पाठ्यचर्या जो होती है, आखिर किस तरह से क्या कार्य इसमें करना है, क्या संशोधन करना है, क्या परिवर्तन करना है, सभी चीज़ें इसमें आ जाएगी। बिल्कुल मैं शुरू से पढ़ाने वाला हूँ, तो शुरू करते हैं मित्रों क्लास को।
भारतीय पाठ्यचर्या में एक अभूतपूर्व परिवर्तन करने के लिए ncf 2005 का गठन किया गया। मतलब 2005 के पहले की जो पाठ्यचर्या थी, उसमें कुछ कमियाँ थी, कुछ जो प्राचीन तरीके से चली आ रही विधियाँ हैं उनका प्रयोग किया जाता था, प्राचीन तरीके से बच्चों को पढ़ाया जाता था। तो गवर्नमेंट को ऐसा लगा कि यार ये तरीका सही नहीं है, इसमें कुछ चेंजेज होना चाहिए, तो उसमें परिवर्तन करने के लिए ही ncf 2005 का गठन किया गया था। आगे देखेंगे, स्वतंत्रता के बाद भारतीय पाठ्यचर्या में मूल रूप से परिवर्तन करने का कार्य सबसे पहले प्रथम नई शिक्षा नीति 1986 के माध्यम से किया गया। हालाँकि 2005 के पहले भी जो पाठ्यचर्या में परिवर्तन करना है उससे संबंधित कुछ क्रियाएँ पहले भी की गई थी और सबसे पहले ये क्रिया की गई थी प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के माध्यम से। जब प्रथम नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 लागू हुई तो उसके अंतर्गत ही पाठ्यचर्या का, पाठ्यचर्या में परिवर्तन के लिए वहाँ पर प्रयास किया गया था। आगे देखेंगे, उन्नीस सौ बानवे में क्रियात्मक कार्यक्रम प्रोग्राम ऑफ एक्शन के अंतर्गत पहली बार शिक्षा को बोझ रहित करने का विचार दिया गया। तो समझिए, बोझ रहित शिक्षा का विचार ncf 2005 के द्वारा नहीं दिया गया था, बल्कि उन्नीस सौ बानवे में ही बोझ रहित शिक्षा मतलब लर्निंग विदाउट बर्डन, बोझ रहित शिक्षा जिसको कहा जाता है, इसका विचार उन्नीस सौ बानवे में क्रियात्मक कार्यक्रम या प्रोग्राम ऑफ एक्शन के अंतर्गत दे दिया गया था। हालाँकि जो ncf 2005 है ये बोझ रहित शिक्षा पर आधारित है, लेकिन बोझ रहित शिक्षा का विचार क्रियात्मक कार्यक्रम के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में ही दे दिया गया। सन 2002 में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने ncf 2005 का गठन करने का विचार दिया, किंतु यह लागू नहीं हो पाया। मतलब जो ncf है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा है, इसमें कुछ परिवर्तन पहले से ही यहाँ विचार दे दिया गया था अटल बिहारी जी ने कि भाई यार ncf लागू किया जाना चाहिए, इसका गठन किया जाना चाहिए, लेकिन ये 2002 में लागू नहीं हो पाया। मित्रों, अतः भारतीय पाठ्यचर्या की समस्याओं को देखते हुए एनसीईआरटी दिल्ली में 14 जुलाई एवं 19 जुलाई 2004 को एक बैठक आयोजित हुई। इस बैठक में मानव संसाधन विकास मंत्रालय से संबंधित शैक्षिक पत्रकार, कर्मचारी एवं एनसीईआरटी के प्रोफेसर आदि आदि शामिल हुए। देखो, समझिए इस चीज़ को कि 2002 में ही अटल बिहारी जी ने कि भाई ncf लागू किया जाना चाहिए, इसका गठन करना चाहिए, ऐसे कुछ विचार इन्होंने दे दिया, लेकिन उस समय ये लागू नहीं हो पाया। उसके बाद में क्या हुआ, कि जो भारतीय पाठ्यचर्या में जितनी भी समस्याएँ थी, उन समस्याओं को देखा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा समस्याएँ हैं, बहुत ज़्यादा इसमें कमियाँ हैं, उनको देखते हुए एनसीईआरटी दिल्ली में 14 जुलाई को और 19 जुलाई 2004 को एक बैठक आयोजित हुई थी। 14 जुलाई को भी बैठक आई बुलाई गई और 19 जुलाई को भी बैठक बुलाई गई। कब? 2004 में। इस बैठक में मानव संसाधन विकास मंत्रालय से संबंधित शैक्षिक पत्रकार, कर्मचारी एवं एनसीईआरटी के प्रोफेसर आदि शामिल हुए। मतलब जो लोग पाठ्यचर्या का निर्धारण करते हैं वो सभी लोग इस बैठक में शामिल हुए। इस बैठक में भारत में एक नवीन पाठ्यचर्या के रूप में ncf 2005 के गठन का निर्णय लिया गया। और ये जो बैठक हुई थी कि भाई पाठ्यचर्या में कुछ परिवर्तन करना चाहिए, तो इस बैठक में ही ncf 2005 का गठन करने का निर्णय लिया गया था। आगे देखेंगे मित्रों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एनसीईआरटी के प्रोफेसर यशपाल शर्मा को ncf 2005 का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। तो देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ये कि ncf 2005 का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया था, तो आपका आंसर रहेगा प्रोफेसर यशपाल शर्मा को। मतलब ncf 2005 के अध्यक्ष कौन है मित्रों? प्रोफेसर यशपाल। प्रोफेसर यशपाल ने भारत के सभी राज्यों की पाठ्यचर्या के निरीक्षण के लिए 21 राष्ट्रीय फोकस दल गठित किए। अब अध्यक्ष किसको बना दिया गया ncf 2005 का? प्रोफेसर यशपाल को अध्यक्ष बना दिया कि भाई आपको ही ये सभी चीज़ें करनी है। तो यशपाल ने क्या किया, संपूर्ण भारत में, ठीक है, संपूर्ण भारत में जो पाठ्यचर्या चलती है उनका निरीक्षण करने के लिए 21 दल बनाए। कितने? टोटल 21 दलों का गठन किया, जिनको 21 राष्ट्रीय फोकस दल के नाम से जाना जाता है। तो इसका गठन किसके द्वारा किया गया? प्रोफेसर यशपाल के द्वारा। क्यों? ताकि ये संपूर्ण भारत में जो पाठ्यचर्या है उसका निरीक्षण कर सके। उसके बाद क्या हुआ? अच्छा एक बात और कि ये जो 21 राष्ट्रीय फोकस दल थे, इन प्रत्येक दल में 10 सदस्य शामिल किए गए। मतलब बहुत बड़ी टीम बनाई गई। 21 दल में प्रत्येक दल में अगर 10 कैंडिडेट रहेंगे तो वहाँ पर कुल जो सदस्य है उनकी संख्या कितनी हो जाती है? 210। मतलब 210 सदस्यों का चुनाव किया गया और उनको भारत में अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग राज्यों में भेजा गया कि आप जाइए और पाठ्यचर्या का निरीक्षण करके आइए कि कौन-कौन सी पाठ्यचर्या चल रही है, क्या-क्या उनमें कमियां हैं, क्या-क्या उनमें सुधार अपेक्षित है। ये सभी चीज़ें इन जो ये दल बनाए गए थे इनके लिए निर्धारित की गई। अब देखिए ये जो दल बनाए गए थे इनमें कौन-कौन शामिल थे, किस प्रकार इनका चयन किया गया था, कहाँ से इनका चयन किया गया था, इन चीज़ को देखिए।
इन दलों में सदस्यों के रूप में एनसीईआरटी के गैर अकादमिक कर्मचारी, गैर शिक्षण संस्थाओं के प्रतिनिधि, उच्च शिक्षण संस्थाओं के प्रतिनिधि एवं विभिन्न राज्यों के प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को नियुक्त किया गया। तो देखिए कैसे कैसे चुनाव किया इनका कि जो एनसीईआरटी का गैर अकादमिक कर्मचारी है वो इसमें शामिल किए गए, गैर शिक्षण संस्थाओं के प्रतिनिधियों को इसमें शामिल किया गया, जो उच्च शिक्षण संस्थाएँ हैं उनके प्रतिनिधियों को शामिल किया गया और अलग-अलग राज्यों के जो पीएस स्कूल है उनके जो प्रधानाध्यापक है उनको भी इन फोकस दलों में शामिल किया गया। अब देखिए प्रत्येक फोकस दल ने भारत के अलग-अलग राज्यों की पाठ्यचर्या का निरीक्षण करके अपने सुझाव एवं प्रतिवेदन प्रस्तुत किए। अब ये जो 21 फोकस दल थे ये पूरे संपूर्ण भारत में घूमे और इन्होंने देखा कि हाँ भाई यार ये कमियां हैं या फिर इसमें ये संशोधन किया जाना चाहिए। सभी उन्होंने अपने हिसाब से निरीक्षण करके पाठ्यचर्या का उसमें सुधार के लिए सुझाव दिए और प्रतिवेदन भी प्रस्तुत किए। मई 2005 में प्रोफेसर यशपाल ने ncf 2005 की रूपरेखा तैयार की। अब जब इन दलों ने संपूर्ण भारत में पाठ्यचर्या का अवलोकन करने के बाद में अपने मत प्रस्तुत कर दिए तो उस आधार पर प्रोफेसर यशपाल के द्वारा ncf 2005 का जो फॉर्मेट है वो तैयार किया गया कि किस प्रकार से संशोधन किया जाएगा पाठ्यचर्या में, किस प्रकार से पाठ्यचर्या को रखा जाएगा, ये सभी चीज़ें इस रूपरेखा के अंदर उन्होंने बताई। मित्रों ncf 2005 के भाषाई सलाहकार समिति के अध्यक्ष डॉक्टर नामवर सिंह थे, जिन्होंने इसके भाषा का स्वरूप निर्धारित किया। ये भी एक इम्पोर्टेंट प्रश्न बन जाता है कि ncf 2005 के भाषाई सलाहकार समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो वहां पर आपका आंसर रहेगा डॉक्टर नामवर सिंह। इन्होंने क्या किया था, भाषा का स्वरूप इन्होंने निर्धारित किया था। तो मित्रों आगे देखते हैं, 1 जुलाई 2005 से पूरे भारत में ncf 2005 लागू हो गया। अब देखिए जिसे आरटी लागू हुआ था ऐसे ही ncf 2005 कब लागू हुआ, 1 जुलाई 2005 को। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मित्रों, हर जगह आपको ये देखने को नहीं मिलेगी, तो बिल्कुल अच्छी तरह से आप इनको नोट कर सकते हो कि ncf 2005 पूरे भारत में कब लागू हुआ, 1 जुलाई 2005 को। देखिए ncf 2005 में कुल अध्यायों की संख्या 5 है। मैं इन अध्यायों को बिल्कुल अच्छी तरह से आपको पढ़ाने वाला हूँ। देखिए इन 5 अध्यायों में नॉर्मली मैं बता देता हूँ कि पहले अध्याय में क्या है, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, पांचवें में क्या-क्या चीज़ें इन्होंने सम्मिलित या शामिल की है। तो चलिए देखते हैं। इसके प्रथम अध्याय में स्वतंत्रता के बाद से भारतीय पाठ्यचर्या में जितने भी परिवर्तन हुए हैं उन्हें शामिल किया गया। जो पहला अध्याय है उसमें इन्होंने क्या रखा कि स्वतंत्रता के बाद में, मतलब 1948 के बाद में भारत में जितने भी पाठ्यचर्या में परिवर्तन किए गए हैं वो सभी परिवर्तन प्रथम अध्याय में शामिल किए गए। डायरेक्टली प्रश्न आ सकता है यहाँ से।
इसके द्वितीय अध्याय में ncf 2005 के उद्देश्य निश्चित किए गए कि ncf 2005 के क्या उद्देश्य है, ये इसके द्वितीय अध्याय में बताया गया। इसके तृतीय अध्याय में निर्देश दिए गए कि क्या-क्या निर्देश ncf 2005 के द्वारा दिए गए थे, वो इसके तृतीय अध्याय में था। इसके चतुर्थ अध्याय में मित्रों ncf 2005 के नीति निर्देशक सिद्धांत प्रस्तुत किए गए और इसके पांचवें और अंतिम अध्याय में भाषा संबंधी सुझाव दिए गए। तो मित्रों इसको आप जरूर लिखें क्योंकि आपको ये चीज़ हर जगह देखने को नहीं मिलेगी। प्रथम अध्याय में क्या था, 1948 के बाद से जितनी भी बार पाठ्यचर्या में परिवर्तन हुए सभी चीज़ें यहाँ शामिल कर ली गई। द्वितीय अध्याय में क्या किया, उद्देश्य निश्चित किए। तृतीय में निर्देश दिए, चौथे में नीति निर्देशक सिद्धांत प्रस्तुत किए और पांचवें और अंतिम अध्याय में भाषा संबंधी सुझाव दिए गए। अब मैं इनको एक एक अध्याय को आपको अच्छी तरह से पढ़ाने वाला हूँ। तो इसके बाद इसका एक और वीडियो बनेगा क्योंकि एक वीडियो तो एक घंटे के लगभग का बन जाता है इसका, इसलिए इसके मैं दो पार्ट बना रहा हूँ। अगर देखते हो तो दोनों पार्टों को जरूर देखना है, नहीं ऐसा नहीं है कि एक पार्ट को देख लिया उसके बाद आपने दूसरे भाग को देखा ही नहीं। तो मित्रों चैनल पर देखिए आपको साइकोलॉजी का पूरा कोर्स करवाया जा रहा है बिल्कुल निःशुल्क। तो कैसा लगा आपको साइकोलॉजी का कोर्स जो मैंने आपको नोट्स लिखवाए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आगे देखते हैं मित्रों, बात करते हैं इसके प्रथम अध्याय की कि इसके प्रथम अध्याय में क्या होता है। इसके प्रथम अध्याय की शुरुआत गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के एक प्रसिद्ध निबंध सभ्यता की प्रगति, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये कि जो ncf 2005 की शुरुआत किससे होती है, सभ्यता की प्रगति से होती है। और ये निबंध किसका था, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर का। ncf 2005 की शुरुआत भी इससे होती है और ncf 2005 के प्रथम अध्याय की शुरुआत भी इसी से होती है। सभ्यता की प्रगति जो ये निबंध था, इसमें एक पद आता है, सृजनात्मकता एवं उदार आनंद बचपन की कुंजी है, किंतु ना समझ वयस्क संसार में इसकी विकृति का खतरा है से होता है। एक पद है सभ्यता की प्रगति में, इस ये जो यहाँ पद मैंने लिखा है इस पद से ही ncf 2005 की शुरुआत होती है। इसके प्रथम अध्याय में ncf 2005 के गठन से पूर्व भारतीय पाठ्यचर्या में होने वाले परिवर्तनों का विवरण दिया गया है। अब मित्रों परिवर्तन तो बहुत बार हो चुके थे, एक एक परिवर्तन को मैं यहाँ आपके वो सामने नहीं बता सकता और वो बहुत ज़्यादा डीपली हो जाएगा। तो आप सिर्फ यूँ याद रखिए कि जो प्रथम अध्याय है उसमें क्या कि, किसको सम्मिलित किया गया था, तो आपका आंसर रहेगा भारतीय पाठ्यचर्या में होने वाले समस्त परिवर्तनों का विवरण प्रथम अध्याय में सम्मिलित किया गया है। इसके बाकी के जो चार अध्याय बच रहे हैं एक एक को बहुत ही ज़्यादा डिटेल से पढ़ाऊंगा, लगभग आधे घंटे का वो वीडियो बनेगा, तो उसको ज़रूर देखें। मिलते हैं मित्रों बहुत ही जल्द अगले वीडियो में। कमेंट करके जाए कैसी लगी क्लास, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।